हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं साप्ताहिक राशिफल और आज कवर करूंगा एक से पाँच जून तक के सप्ताह को, यानी जून का जो पहला हफ्ता है वही। हर राशि के लिए टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगहों पर पोस्ट कर दिया गया है। अपनी राशि की रीडिंग को देखने के लिए आप टाइम स्टैम्प पर क्लिक करिए, वीडियो आपके लिए फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा और आप डायरेक्टली अपनी राशि की रीडिंग पर पहुंच जाएंगे। जो लोग मुझसे पहली बार जुड़े हैं उनका इस चैनल पर स्वागत करूंगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन प्रेस करिए और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करिए ताकि हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर जानी शुरू हो जाए। और मेरे पुराने व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आपको एक बार बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल Tarot रीडर भी हूं। <clears throat> तो आपकी स्क्रीन पर ये जो नंबर आ रहा है इसके ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल रीडिंग सेशन चाहिए तो। ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर व्हाट्सएप मैसेज करना है। सारी इन्फॉर्मेशन व्हाट्सएप पर ही मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने के लिए। तो चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और आपकी राशियों में मिलते हैं। हेलो मेष राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। फर्स्ट जून आपके लिए थोड़ा सा मुश्किलें लेकर के आ सकता है जब कुछ <clears throat> जाने पहचाने मामलों में आप फंस जाएं, जानते हुए सिचुएशन में आप स्टक हो जाएं और ऐसे मामले जहां आपके फंसने के चांसेस नहीं हैं या स्टक होने के चांसेस नहीं हैं वहां भी आप स्टक हो जाएं, <clears throat> इस चीज़ की संभावना बनी है। एक तारीख को इस चीज़ का ध्यान रखना है कि प्रेम प्रसंग के मामले में बहुत सावधान रहना है, क्योंकि वहाँ पर आपके ऊपर बिना वजह भी और वजह के साथ भी शक किया जा सकता है। रिलेशनशिप में और इम्प्रूवमेंट अगर लाना चाहते हैं तो अपने साथी की बातों को सुनिए और ज़्यादा प्रति उत्तर मत दीजिए, आंसर मत करिए, आपके लिए बढ़िया रहेगा। आपके द्वारा किए गए काम को लोग जज कर सकते हैं, इस वजह से आपके द्वारा किए गए काम को लोग जज कर सकते हैं, इस वजह से आप अनकंफर्टेबलनेस भी फील कर सकते हैं। ट्रायंगुलर मामलों में सिचुएशन आपके फेवर में नहीं रहेगी, इसलिए थोड़ा सावधान बर, सावधान रहें, सावधानी बरतें, इस चीज़ का ध्यान रखें। अब बात करते हैं आपके लिए दो तारीख की। दो जून का जो समय है ये बढ़िया नहीं है, लोग आपको धोखा दे सकते हैं पैसों के लेन देन में, व्यापारिक मामलों में, और बड़े निर्णयों को टाल दीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्य हो सकता है कंप्लीट ना हो पाए, आपको अपने ऊपर थोड़ा डाउट हो या आप जानबूझकर जानते हो कि इस सिचुएशन में लॉस हो सकता है बट फिर भी लॉस को ले लें, तो इन सब चीज़ों में थोड़ा सावधान रहें। शेयर मार्केट में ज़्यादा बड़े या रिस्क वाले इन्वेस्टमेंट कतई ना करें, इस चीज़ का ध्यान रखें। और रिलेशनशिप के मामले में सावधान रहें, रिलेशनशिप के मामले में झगड़ा होने की पूरी संभावना बनी हुई है। तीन जून का जो दिन आपका रहेगा मेष राशि, वो आपके लिए बढ़िया रहेगा। वापस चीज़ें फिर से नॉर्मल और न्यूट्रल हो जाएंगी।
दो तीन चीज़ें हैं समझें। सबसे पहला तो ईश्वर की ओर आपका रुझान बढ़ेगा, ईश्वर की कृपा आप पे रहेगी। आप कुछ नैतिकता भरे, परोपकार भरे कामों को करने की कोशिश कर सकते हैं। अगर किसी मामले में अपने आप को साबित करना चाहते हैं और वो भी सिर्फ अपने सेटिस्फैक्शन के लिए, तब तो ठीक है, लेकिन अगर दूसरों के लिए खुद को साबित करने की इंटेंशन है तब गड़बड़ हो जाएगी। तो <clears throat> थोड़ा दिखावे से बचें। आपका ऑरा लोगों को नजर आएगा, आपका ग्रेस बढ़ेगा, आपके यश में वृद्धि होगी, लेकिन ये सब दिखाने की या साबित करने की कोशिश मत करिए, क्योंकि कोशिश इस चीज़ को परेशानी में डाल सकती है। तीन जून का जो दिन है ये आपके लिए सुविधाजनक तो रहेगा, लेकिन तभी जब आप किसी स्पेसिफिक चीज़ में अपने आप को सक्सीड करने के लिए प्रयास करेंगे। रिलेशनशिप के मामले में तीन जून बहुत बढ़िया है। चार तारीख की बात करें, देखिए चार जून का जो दिन है ये दो तरीके से रहेगा। सबसे पहला, आपके लिए सिचुएशन फेवर में रहेगी। दूसरा, ये चार जून का जो दिन है ये आपको कुछ काम के बोझ के तले दबा भी सकता है। मतलब आपके पास वर्क प्रेशर काफ़ी ज़्यादा हो ऑफिस में या अपने वर्क प्लेस पर, कई ऐसे काम भी आपके सुपुर्द हो सकते हैं, आपको डेडिकेट हो सकते हैं, जिनको आप एक्चुअली में नहीं लेना चाहते अपने सिर पर, लेकिन इस पूरे मामले से भागने की कंडीशन आपकी नहीं बनेगी, इस वजह से आपको नहीं लेना पड़ेगा। तो आपको चाहिए कि वे मामले जहां पर आप थोड़ा इग्नोर करके इन कामों से बच सकते हैं और खुद को ओवरलोड करने से बचा सकते हैं, तो खुद को बचाएं। अदरवाइज आपका कोई काम कंप्लीट हो जाए इस चीज़ की संभावना बनी है, आपके टारगेट्स पूरे हों उसकी भी संभावना बनी है, और रिलेशनशिप में चार तारीख बढ़िया दिन है। पाँच जून का जो दिन है आपके स्वभाव में थोड़ी रूडनेस या रफनेस लेकर तो आएगा, लेकिन दिन आपके पूरी तरह से फेवर में रहेगा। पाँच जून को आप चीज़ों को अपने अकॉर्डिंग जैसा चाहेंगे मोड़ सकते हैं, लेकिन अगर किसी पर्सन को हैंडल करना है तो उन लोगों को सख्ती से हैंडल करें, सिर्फ सख्ती का ध्यान रखें। मैं गुस्सा करने को नहीं कह रहा, डांटने को नहीं कह रहा। सख्ती का मतलब होता है कंप्लीट अवेयरनेस, ढीलापन होना नहीं चाहिए। मीन्स अगर किसी पर्सन को आप सॉफ्टली हैंडल करके अपना काम कराना चाहते हैं पाँच तारीख को, तो आप उसके लिए सॉफ्टली नज़र तो आएँ, बट अंदर से स्ट्रिक्ट रहें कि आपको वो पर्सन धोखा ना देने पावे, इतना ध्यान देना है। साथ ही साथ रिलेशनशिप के मामले में आपका चूंकि स्वभाव जिस तरह का रहेगा वो रिलेशनशिप को थोड़ा सा नए तरीके से या और आगे डेवलप होने में प्रॉब्लम करेगा, तो थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है। गुस्सा आपका इस दिन तेज रह सकता है, लेकिन इन सारी डिस्क्रिपेंसीज के बावजूद आपके डिसीजन बड़े अच्छे होंगे, मार्के के होंगे और सही होंगे, तो उन पर आप रिलाई करके आगे बढ़ सकते हैं। फ्यूचरिस्टिक होकर कोई योजना बनाते हैं तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। तो मेष राशि, यह था आपके लिए राशिफल एक से पाँच जून तक का।
हेलो वृषभ राशि, आप सभी का स्वागत है। Taurus, आपके लिए एक जून का जो दिन है ये अच्छा नहीं है। चीज़ें और सिचुएशन और लोग दोनों या तीनों ये सब आपके खिलाफ काम कर सकते हैं। लीगल मामलों से दूर रहें। पैसों के बड़े लेन देन जहां पर आपको डाउट हो रहा है या आपके मन में रिस्क वाली फीलिंग आ रही है, उनसे खुद को दूर रखें। आ, कोशिश करें कि एक जून को बड़े लेन देन को टाल दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। किसी नए वेंचर में शामिल नहीं होना, कोई नया प्रयास ना करें, नई योजना पर काम ना करें। एक तरीके से इस दिन को चुपचाप निकल जाने दें। लोन वगैरह इस दिन नहीं लेना, किसी से उधार लेने की कोशिश भी नहीं करना और अपने पैसे दूसरों को अनायास मत दीजिएगा, वापस आने की संभावना नहीं है। वे लोग जो आपको पहले तंग कर चुके हैं उनके द्वारा आप दोबारा मेंटली टॉर्चर किए जा सकते हैं या सिचुएशन ऐसी बन सकती है जहां आप डिप्रेस हो जाएं, परेशान हो जाएं। इस पूरे मामले में आप अगर सेल्फ सेंट्रिक बन जाते हैं, मतलब अपने आप को सेंटर में रख लेते हैं और अपने लिए ही सब कुछ करते हैं, दूसरों की परवाह बंद कर देते हैं, तो प्रॉब्लम नहीं होगी। रिलेशन के मामले में एक तारीख बढ़िया नहीं है। दो जून का जो दिन है बहुत बढ़िया रहेगा, वापस से चीज़ें ठीक होंगी। रिलेशन के मामले में दिन बहुत अच्छा है, लेकिन सॉफ्ट नेचर की वजह से आपको इस्तेमाल किया जा सकता है। देखिए, एक तारीख को तो धोखा देने वाला मामला था, लेकिन दो तारीख को आपको सामने से इस्तेमाल किया जा सकता है। आपको पता होगा कि हाँ ये पर्सन मेरा यूज़ कर रही है या कर रहा है, और इसके बावजूद आप कुछ नहीं करेंगे, छोड़ देंगे चीज़ों को, सिचुएशंस को। तो यहाँ आपको इस मामले में थोड़ा सा होशियार रहने की ज़रूरत है, थोड़ी सी सेल्फ अवेयरनेस की ज़रूरत है। दो जून को आपका सॉफ्ट नेचर आपके लिए मुसीबत भी बन सकता है, बेनिफिशियल भी बन सकता है। मुसीबत वाला तो बता दिया, बेनिफिशियल इस सेंस में बन सकता है कि लोगों का सहयोग या सपोर्ट आपको मिलेगा, दोस्तों की संख्या आपके बढ़ सकती है। तीन जून का जो दिन है ये वापस से ठीक ठाक रहेगा, फिर बढ़िया रहेगा। लेकिन इस दिन देखिए, पहले तो इसमें पॉजिटिविटी यह है कि ये दिन आपके लिए नुकसानदेह नहीं है, दोस्तों की संख्या भी बढ़ सकती है, दोस्तों का, मित्रों का, परिवार का, सबका सहयोग भी मिलेगा। निगेटिविटी इस बात की है कि सब कुछ होने के बावजूद एक लैक आप महसूस करेंगे, एक खालीपन, एक खोया खोयापन महसूस करेंगे और उस खालीपन को भरने की कोशिश में अपने मेन स्ट्रीम जो आपका काम है उससे भटकाव महसूस करेंगे। ये डिस्ट्रैक्शन ही आपको आपके अचीवमेंट्स को पूरा करने में रोक देगा, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। रिलेशन के मामले में दिन बढ़िया है। चार जून का दिन थोड़ा सावधानी से इस्तेमाल करने का है। सबसे पहली चीज़ तो वे मामले जहां आपको एग्जैक्टली डाउट था कि सिचुएशन आपके विरुद्ध हो सकती है या पूरा मामला ख़राब हो सकता है, वो एक्चुअली ख़राब हो जाएगा।
जब चीज़ें थोड़ी फेवर में नहीं हो चार तारीख को, तो आपको पहला काम करना है एक्सेप्टेंस ले आना है। जब निगेटिविटी हो तो एक्सेप्ट कर लीजिए कि yes these all negativities has been happening in my life, ये सब कुछ हो रहा है, तो वहाँ से आपका उससे रिवर्सल शुरू हो जाएगा, निकलना शुरू हो जाएगा। लेकिन कोई योजना अगर आपकी नष्ट होती है, चलता हुआ काम रुक जाता है, दोस्तों से मनमुटाव या झगड़े की स्थिति आ जाती है, तो उस पूरे मामले में आपको शांत रहना है और कदम पीछे खींचने हैं, हट जाना है सिचुएशन से। किसी बड़े काम को ना करें, नई शुरुआत ना करें, आपके लिए ठीक नहीं है। और रिलेशनशिप के मामले में हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे के ऊपर दोषारोपण ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप अपनी ओर से आरोप ना लगाएं तो आपकी ओर से झगड़े की संभावना खत्म होगी। और लवर्स जो हैं इस दिन मुलाकात को टाल दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पाँच जून का जो दिन है ये ठीक होगा, फिर से वापस चीज़ों को बैलेंस करेगा जो चार तारीख को ख़राब हुई थी, और उन बैलेंसिंग सिचुएशंस को आपके फेवर में स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे लाता चला जाएगा। आपकी जल्दबाजी सिचुएशन को ख़राब कर सकती है, आपका धैर्य सिचुएशन को बेहतर करने में हेल्प करेगा। आपके यश के बढ़ने की संभावना है, लोगों के द्वारा आपके बारे में पॉजिटिव बातें की जाने की संभावना है। किसी नए वेंचर में आपको इनविटेशन मिल सकता है, कोई नया प्रोजेक्ट आपको दिया जा सकता है, मिल सकता है, जो फॉर्चुनेट होगा। नए बिजनेस आइडियाज़ आपको आ सकते हैं, अपने भविष्य के प्रति बड़ी उम्मीदें आपके मन में आ सकती हैं। और रिलेशनशिप के मामले में पाँच जून बहुत अच्छा बना हुआ है। तो Taurus यानी वृषभ राशि, यह था आपके लिए राशिफल एक से पाँच जून का। तीसरी राशि लेते हैं Gemini यानी मिथुन। हेलो मिथुन, फिर से <clears throat> हेलो मिथुन राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। मिथुन राशि यानी जेमिनीज, एक जून का दिन आपके लिए बढ़िया रहेगा। सिस्टमेटिक वे में चीज़ें आपके फेवर में रहेंगी, लेकिन आपको धीरे धीरे आगे बढ़ना है। जैसे सीढ़ी होती है ना, तो आप एक एक कदम चढ़ के चलें तो आसानी से और टाइमली पहुंच जाएंगे। लेकिन अगर आप दो दो तीन तीन सीढ़ियाँ जंप करें तो पहुंचने की संभावना तो थोड़ी जल्दी होगी, लेकिन गिरने की संभावना भी होगी। और अगर गिर गए चार सीढ़ी से तो उठकर वापस चढ़ने की कंडीशन बचेगी या नहीं बचेगी, ये डाउटफुल है। तो इसलिए जल्दबाजी नहीं करें। जिस काम को ठानेंगे उस काम में आपको इस दिन सफलता मिल जाएगी। ये आपके दिन का एक समझे मूल मंत्र होना चाहिए। तो आप अगर ठानेंगे तो सफलता मिल जाएगी। अपनी योजनाएं दूसरों से छिपा कर रखें, उनको सब कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। जब सक्सीड हो जाएंगे तो आपका काम बोलेगा और ये चीज़ें लोगों को पता चलेंगी। रिलेशन के मामले में दिन अच्छा बना हुआ है और इस बात का ध्यान रखना है कि अगर कोई व्यक्ति आपको लालच देता है तो आप उस लालच में आएंगे नहीं।
दो जून का जो दिन है ये वापस से बढ़िया है, फिर ठीक ठाक है, मतलब एक जून अच्छा था, दो जून फिर बढ़िया है। और इस दिन ईश्वर की कृपा आप पे बनी रहेगी, आपका भी रुझान ईश्वर की ओर होगा। कुछ <clears throat> गहरी चीज़ों को पढ़ने का या गंभीर साहित्यों को पढ़ने का मन हो सकता है। अकल्ट साइंस सीखने की इच्छा भी आ सकती है। अकल्ट साइंस मतलब जिसको जो कहते हैं ना ज्योतिष, एस्ट्रोलॉजी या कुछ ऐसी चीज़ें जो बड़ी गूढ़ होती हैं, जैसे एस्ट्रोनॉमी, ठीक, या मैथमेटिक्स भी। <laughs> देखिए, ये दिन आपके लिए बड़ा ग्रेसफुल और पॉजिटिव और पावरफुल है। इस दिन को आप अपने बेनिफिट में इस्तेमाल करें। लोगों के प्रति आप अपने अंदर एक सॉफ्टनेस, एक सॉफ्ट फीलिंग महसूस करेंगे, लेकिन लोगों को इसका फ़ायदा ना उठाने दें, बल्कि अपने सॉफ्टनेस की वजह से आपको लोगों का फ़ायदा उठाने का मौका मिलेगा और ये बिल्कुल आपको उठाना चाहिए। रिलेशन के मामले में दो तारीख बहुत अच्छा बना हुआ है। तीन जून का जो दिन है ये <clears throat> सबसे पहली चीज़, इस दिन ज़रूरत से ज़्यादा की उम्मीद ना करें। दूसरे, आप अपनी कैपेबिलिटीज़ के बारे में खुद बातें ना करें, जिसको कहते हैं ना अपने मुंह मियाँ मिट्ठू ना बने, मतलब अपनी तारीफ़ें ना करें कि भाई मैं ऐसा हूँ, मैं वैसी हूँ, ये है वो, ये सब ना करें। अगर किसी सिचुएशन में फंस गए हैं और निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा तो थोड़ा अंतर्मुखी हो जाए, दस मिनट पाँच मिनट के लिए शांत हो जाए, दुनिया से कनेक्शन काटें, आंखें बंद करते हैं तो दुनिया से कनेक्शन कट जाता है, तरीका है ये। अपने बारे में सोचें कि क्या सचमुच आप में पोटेंशियल है इस मामले को सुलझा ले जाने का, और आप पाएंगे कि है, और आप सुलझा सकते हैं, अपनी सिचुएशन को बेहतर कर सकते हैं। आप जितना ज़्यादा इस दिन अपने बारे में, अपनी कैपेबिलिटीज़ को इस्तेमाल करने के बारे में सोचेंगे, उतना बेहतर इस्तेमाल कर पाएंगे। आपके द्वारा किए गए कार्यों में पूर्णता या सफलता फ्यूचर में मिलेगी। इस दिन आप काम को करें और वो चीज़ें सही ट्रैक पर हैं, बस इतना ही आपको फील होगा। रिलेशन के मामले में दिन बुरा तो नहीं है, लेकिन आप थोड़ा सा इंट्रोवर्ट रहेंगे, रिलेशन के मामले में इतनी प्रॉब्लम हो सकती है। चार तारीख रिलेशन के मामले में बहुत अच्छा है। जीवन साथी के साथ बड़े प्रेम भरे संबंध होंगे। <clears throat> रिलेशन बहुत <clears throat> रिलेशन बहुत बढ़िया रहेगा। लव रिलेशन में भी चीज़ें अच्छी होंगी। अगर प्रेम संबंधों में आप दोनों के बीच आपसी सहमति है, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बढ़िया चल रही है और आप अपने प्रेम संबंध को शादी के मामले तक ले जाना चाहते हैं तो आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। इन चीज़ों के अलावा अनमैरिड लोगों की शादी की बातचीत घर में चल सकती है या रिश्ता आ सकता है। व्यापारिक मामलों में अच्छी सफलता दिखाता है। जॉब के मामले में एक एप्रिसिएशन मिले इस बात की संभावना है। आने वाले समय में आपको इकोनॉमिकल और सोशल ग्रोथ मिलेगी, ये भी इस चीज़ में दिख रहा है। एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर किसी योजना पर आप पिछले कुछ समय से काम कर रहे हैं और आपको ऐसा फील हो रहा है कि बस सफलता मिलने वाली है, तो चार तारीख को वो सफलता मिल जाए, इस चीज़ की संभावना बनी हुई है। पाँच जून का जो दिन है ये सबसे पहला, धन के मामलों में आपकी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करेगा। अब अच्छा, ये एक चीज़ मैं बताऊं कि अच्छा, कहते हैं ना ये एस्ट्रोलॉजी में कि जैसे धन के योग हैं या राशिफल में कि इस दिन धन लाभ के योग हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि आप घर में बैठे रहिए धन लाभ हो जाएगा। <laughs> नहीं, ऐसा नहीं है। आपके एफर्ट से धन का लाभ हो जाएगा। आपका एफर्ट जरूरी है, बिना कर्म के फल नहीं है, सीधी सी बात है। जैसे आ, आ, अगर मान लीजिए, जिसको कहते हैं ना कभी कभी कि भगवान ने आपके आगे झोली फेंक दी, तो भाई झुककर उठाना भी पड़ेगा ना उसे, नहीं उठाओगे तो फिर वो अंधे वाली कहानी है। जैसे मैंने एक सुनाई थी कि हीरे मोती रास्ते में पड़े थे और वो निकल गया क्रॉस करके। तो धन के योग बने हुए हैं, धन से संबंधित समस्याओं का समापन हो इस चीज़ के योग बने हैं। दैट मीन्स आपको कुछ आइडियाज़ आ सकते हैं कि उन आइडियाज़ पर काम करके इकोनॉमिकल या फाइनेंशियल प्रॉब्लम से आप निकल सकते हैं। अपने पैसों का थोड़ा, अच्छा ये हो गया, अब इसके बाद अपने पैसों का थोड़ा ध्यान रखना है क्योंकि अनायास खर्चे के योग बने हैं। बिना फिजूल की चीज़ें आप ला सकते हैं दिखावे के लिए, अपने आप को फुलफिल करने के लिए या परिवार की खुशी के लिए भी, और परिवार की खुशी के लिए भी इस तरह जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं हो। परिवार में एक सौहार्दपूर्ण वातावरण बना रहेगा, परिवार में लोग एक दूसरे को अच्छा सपोर्ट करेंगे, स्वास्थ्य लाभ की संभावनाएं बनी हैं और अगर कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए ये दिन बहुत बढ़िया है। रिलेशनशिप के मामले में भी 5 जून बहुत बढ़िया बना है। तो मिथुन राशि, ये था आपके लिए राशिफल 1 से 5 जून तक का। हेलो कर्क राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। कर्क राशि, 1 जून का जो दिन है आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। टू वे सिचुएशंस आपके फेवर में रहेंगी। एक तरह का ये सेलिब्रेशन का दिन है। इस दिन आप अपने जीवन साथी के साथ या अपने लवर के साथ या अपने मित्रों के साथ, कई मामलों में परिवार के साथ सेलिब्रेट करेंगे, दिन को एंजॉय करेंगे। वो मामले जहां पर स्पेसिफिकली किसी एक चीज़ को या एक व्यक्ति को टारगेट कर रहे थे किसी काम के लिए, उस चीज़ में सफलता मिलने के संयोग हैं। लोग आप पर भरोसा करें, ऐसे भी संयोग बने हुए हैं। सफलता इस दिन दिखती है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है। देखिए, रिलेशन के मामले में ये दिन बहुत बढ़िया है, लेकिन रिलेशन के मामले में आप भावनाओं में बहकर कोई कमिटमेंट नहीं करेंगे, ठीक, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। 2 जून का दिन आपके लिए बढ़िया है, कोई ख़राब दिन नहीं है। इस दिन आपके अंदर एक थोड़ी सी प्राइड होगी, एक गर्व का आभास आपको होगा, जहां पर थोड़ा सा जिसको कह सकते हैं घमंड आपका बढ़ेगा।
समाज में आपके सम्मान में वृद्धि होगी, लोग आपको सराहेंगे और इसी वजह से आपके अहंकार में भी वृद्धि होने की संभावना है। तो आप अपने अहंकार को दिखाएं नहीं, शो आउट ना करें। किसी काम को करने के लिए अगर आप किसी पर्सन को लगा करके अपना फ़ायदा निकालना चाहते थे तो उसके लिए ये दिन बहुत बढ़िया है। व्यापारिक मामलों में आप रुक करके सोच करके सही डिसीज़न लेने में सक्षम हो पाएंगे। जॉब से रिलेटेड मामलों में अगर आप अपनी स्ट्रेटजी बदलना चाहते थे तो उसके लिए सही दिन है, या नई जॉब के लिए शुरुआत करना या प्रिपरेशन करना या सीवी अपडेट करना चाहते थे तो उसके लिए ये दिन बहुत बढ़िया है। कुल मिलाकर के इस दिन आप सामाजिक रूप से अगर अपनी प्रगति के बारे में प्लानिंग करते हैं तो फ्यूचर में उसमें सक्सीड होने की पूरी संभावना बनी है और रिलेशन के मामले में दिन बढ़िया है। तीन जून का जो दिन है ये थोड़ी आक्रामकता दिखाता है, पैशन, और पैशन भी हाई लेवल का। ये उस तरह का पैशन होगा जब आप अपनी चीज़ों को अचीव करने के लिए किसी भी लेवल तक जाने की संभावना रखते हैं और आपको एक्चुअली जाना चाहिए, दूसरों के लाभ और हानि की परवाह किए बिना। लेकिन इंटेंशन आपका अपना फ़ायदा होना चाहिए। किसी का नुकसान करूं तब मेरा फ़ायदा हो तो नहीं करना है, यहाँ पर आपको और ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ेगा। मेरे फ़ायदे के लिए मैं काम कर रहा हूँ और मेरे काम के चक्कर में किसी का साइड में बाई चांस नुकसान हो गया, आपको कोई नुकसान नहीं होगा। अंतर दोनों का समझ लें। ये पैशन रिलेशनशिप में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, आपके लव रिलेशन में भी, आपके स्पाउस रिलेशन में भी, आपके फ्रेंडली रिलेशन में भी और फैमिली रिलेशन में भी, जहां आप सारे मामलों में अपनी बात को हर हालत में साबित करना चाहते हैं, मनवाना चाहते हैं, ऊपर रखना चाहते हैं और लोगों को ये चीज़ कैच होगी। इन सारी चीज़ों के अलावा अपने से 20 वर्ष बड़े व्यक्तियों से थोड़ा सावधान रहें जब वो आपको सलाह दे रहे हों या आदेश दे रहे हों, होशियार रहना है। रिलेशनशिप के मामले में मैंने आपको बता दिया है। एक और बात का ध्यान रखना है कि अगर अपने जीवन साथी के साथ किसी विषय पर आप गंभीरता से विचार कर रहे हैं और आपके जीवन साथी ने कोई आइडिया आपको दिया है तो आपको उसके आइडिया पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हो सकता है उसका आइडिया अडॉप्ट करके आप जल्दी सक्सीड हो जाएं। अब बात करते हैं चार तारीख की। चार जून पहली चीज़ अच्छा दिन है। ये नई संभावनाओं के द्वार खोलता है, लेकिन उन नई संभावनाओं के द्वार सिर्फ उस कंडीशन में खुलेंगे जब आप उसके लिए इंटरनली रेडी हो जाएं या फील करें। अंदर से एक उत्सुकता भी आपके अंदर आ जानी चाहिए। अगर अंदर से उत्सुक हैं तो नई संभावनाओं के द्वार जो खुलेंगे उसमें दो चीज़ें हैं। पहला, आपके कैरियर में इम्प्रूवमेंट, रिलेशनशिप में और इम्प्रूवमेंट। दूसरा, आपकी अर्निंग का एक अल्टरनेटिव सोर्स बनना शुरू हो जाएगा। इस चीज़ को अगर ध्यान रखेंगे तो आपके लिए और लाभ के संयोग इस दिन बनेंगे, लेकिन आपको अपनी योजनाएं दूसरों को नहीं बतानी और अपने से पंद्रह से बीस वर्ष बड़े व्यक्तियों के इन्फ्लुएंस से बचना है। इन्फ्लुएंस से कैसे बचेंगे? जब वे आपको सलाह देंगे तो हो सकता है आपको सलाह ऐसी लगे कि अरे गजब, इस पर बिल्कुल काम करना चाहिए। ये वैसी सलाह होती जैसे वो, बुरा मत मानिएगा, नेटवर्क मार्केटिंग वाले देते हैं। जब वो समझा रहे होते हैं प्लान तो हमें लगता है उस आधे घंटे में कह रहे अगले करोड़पति हम ही हैं। <laughs> अगर कोई नेटवर्क मार्केटिंग से जुड़ा हुआ है तो बुरा मत मानना, <clears throat> ऐसा लगता है। मैंने भी वो प्लान सुने हैं और मुझे भी लगता है कि अरे यार ये ज्योतिष व्योतिष छोड़ो, इसी में जुट जाओ भैया, अगले अंबानी हम ही बन जाएंगे। तो हर व्यक्ति का, देखिए ऐसा नहीं है कि नेटवर्क मार्केटिंग में सक्सीड नहीं हो सकते, हर व्यक्ति का क्राइटेरिया अलग है, ठीक है। तो उस तरह की सिचुएशन में आपको सिर्फ उनके आइडियाज़ के ऊपर दो बारी और सोचना है, और सोचना क्या है, इसमें कमी क्या है, इसमें कमी क्या है, इसमें कमी क्या है। कमियां मिलती जाएंगी, उनको नोट करें, दिमाग में बनाएं नोट या पेपर पे, उन कमियों को हटाएं, फिर वो योजना पूरी फिल मतलब फुल फ्लैश आपके सामने कंप्लीट और मॉडिफाइड वर्जन में होगी, और अब वो योजना आपकी योजना है और उस पर काम कर सकते हैं। रिलेशन के मामले में चार तारीख बढ़िया है। पाँच जून रिलेशन के मामले में अच्छा है और इम्प्रूवमेंट लेकर आएगा। आपके संबंध और दिन प्रतिदिन बेहतर होते जाएं या इस दिन सीढ़ी चढ़ते जाएं, इस चीज़ की संभावना है। लड़कियों के मामले में आप अपने लिए अगर एक ग्रेसफुल सिचुएशन चाहती हैं तो इसकी पॉसिबिलिटी है। किसी को इम्प्रेस करना चाहती हैं तो उसके लिए दिन अच्छा है। अपनी सुंदरता से किसी को मोहित करना चाहती हैं तो उसके लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। आज के दिन लड़कियों आपको अपनी सुंदरता का ध्यान रखना चाहिए, सुंदर बन के रहना चाहिए, ठीक है। मेकअप वेकअप करके अच्छे से रहिए, इसका बेनिफिट आपको ज़रूरी नहीं है। अच्छा, ये जो मेकअप वाली बात बताई ना, ये ज़रूरी नहीं कि आप किसी को इन्फ्लुएंस करें। आपका खुद को मॉडिफाई करके रखना, बेहतर वर्जन में बना करके रखना, सुंदर बना करके रखना, आपके अंदर एक ऐसा कॉन्फिडेंस लेकर के आएगा जो आपको सक्सीड करेगा। जैसे अगर आप ऑफिस जाती हैं तो बन ठन के जाएं, आप एक बिजनेस ओनर हैं तो अपने आप को मेंटेन, अच्छे कपड़े, बढ़िया मेकअप करके रखें। आपके अंदर आप एक गजब का आत्मविश्वास इस दिन फील करेंगी, जो आपके डिसीजंस पर भी झलकेगा, आपकी एक्टिविटीज़ पर भी झलकेगा और आपको ग्रोथ देगा। बाकी अब लड़कियों का मामला ख़त्म, अब बाकी सभी के लिए, लड़के लड़की दोनों के लिए ये दिन इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत बढ़िया है। इन्वेस्टमेंट सिर्फ पैसों का नहीं होता, इन्वेस्टमेंट इमोशंस का भी होता है, योजनाओं का भी होता है, पैसों का भी होता है। तो इन तीनों मामलों में आपको सफलता मिल सकती है। अगर आप स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं इस दिन यानी पाँच तारीख को, तो लॉन्ग रन के लिए करिएगा, कई सालों के लिए प्लानिंग करके करिए। आने वाले सालों में आपको पॉसिबिलिटी ये है कि ऐसा फ़ायदा मिले जो आपकी उम्मीद से ज़्यादा हो, ठीक है। और हाँ, एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि जब दूसरे लोग आपको किसी योजना के बारे में बताएं या इन्वेस्टमेंट के बारे में बताएं तो सुन सबकी लीजिए, बट अल्टीमेटली करिए अपने मन की, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो कर्क राशि, यह था आपके लिए राशिफल एक से पाँच जून तक का।
हेलो सिंह राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। सिंह राशि, एक जून का जो दिन आपके लिए है ये आपको काम के बोझ के तले दबा सकता है, लेकिन आपके पास ऐसी पावर होगी या ऐसी अपॉर्चुनिटी होगी कि आप अपने उसी काम के बोझ को दूसरों को डेडिकेट कर सकें, बांट सकें, डेलीगेट कर सकें। इस डेलीगेशन में अगर आप सचमुच में आगे आकर के या ध्यान दे करके अपने बोझ को थोड़ा हल्का करते हैं तो आगे फर्दर आपके लिए अपने लिए अचीवमेंट हासिल करना पॉसिबल होगा, वरना आप अपने काम के बोझ में ही दबे रह जाएंगे और कोई नई अचीवमेंट इस दिन हासिल करने से रह जाएंगे। कोशिश ये करें कि आपके मन के भाव क्या हैं ये दूसरों को बिल्कुल ना बताएं। जितना ज़्यादा आप हाइड रखेंगे उतना फ़ायदा होगा, और जितना मन के भावों को दबाएंगे, नहीं निकालेंगे, साबित नहीं करेंगे या दिखाएंगे नहीं दूसरों को, उतना दूसरों को रीड करने में आपके लिए आसानी होगी। इस दिन दूसरों के बारे में जजमेंटल नहीं होना है। सिचुएशन ऐसी बनेगी कि आपको उनकी सच्चाई या हकीकत पता चल जाएगी, और जब वो पता चले तो वो अपने पास रखना है, किसी और को शेयर नहीं करना। कोई काम कंप्लीट हो सकता है, लगभग बनते हुए काम के बन जाने की पूरी संभावना है। घर में सिचुएशन आपके फेवर में रहे इस बात की संभावना है, और भविष्य की किसी योजना पर आप काम शुरू करें, सिर्फ पेपर वर्क करें या मेंटल वर्क करें, इस बात की भी संभावना बनी है। और रिलेशन के मामले में दिन ठीक ठाक है। दो जून का जो दिन है ये आपको दूसरों से सावधान होने को बताता है। जब दूसरे लोग आपका फ़ायदा भी उठा सकते हैं, धोखा भी दे सकते हैं, नीचा भी दिखा सकते हैं। वे लोग जिन्होंने पहले भी आपके साथ ऐसे कर्म किए हैं उनसे होशियार रहें, और वे लोग जिनके बारे में आपको हल्का सा डाउट है उनसे भी होशियार रहें। अपने काम इस दिन खुद, अपना काम जो काम आपका ही है उसे खुद करें, दूसरों से मत करवाएं। लोगों पर आंख बंद करके भरोसा नहीं करें। हो सके तो लीगल मामले और पैसों के बड़े लेन देन के मामलों को टाल कर रखें। रिलेशन के मामले में दो तारीख बढ़िया दिन नहीं है। तीन तारीख आपके लिए, देखिए तीन जून आपके लिए है तो अच्छा, लेकिन इस दिन आप एक सॉफ्ट हार्टेड पर्सन रहेंगे, जिसकी वजह से आप कई उम्मीदें पाल सकते हैं। एक तो सुखद समाचार की संभावना भी है। अगर एक सुखद समाचार आपको मिल जाएगा तो इस पूरे दिन आप एक उम्मीद में आ जाएंगे और आपकी जो होप है ये आपको फर्दर रिस्क लेने से बचा लेगी, बचा लेगी मतलब हटा देगी। आप इस दिन दोस्तों के लिए, परिवार के लिए और वे लोग जिनको आप अपना मानते हैं, चाहे प्यार माने या एक रिस्पेक्ट माने, जो भी माने, उनके लिए कुछ भी करने को तैयार रहेंगे। लेकिन इस दिन आपके अंदर हेजिटेशन भी रहेगी और घबराहट भी रहेगी। अपनी हेजिटेशन और घबराहट के बावजूद दूसरों के लिए आप वो रिस्क ले सकते हैं जो अपने लिए कभी नहीं लेते। तो ये वाली जो प्रॉब्लम है, इस तरह की सिचुएशन में अपने आप को सिर्फ मैनेज करने की कोशिश करनी है और सोच कर काम करना है। किसी को साबित करने के लिए, किसी को खुश करने के लिए कोई काम ना करें तो बेहतर होगा।
आपको दूसरों का सहयोग मिलने के योग बने हैं। तो अगर आपके काम में दूसरे अनायास ही सपोर्ट करने या सहयोग देने की पेशकश करते हैं तो बिल्कुल प्यार से ले लीजिएगा। रिलेशन के मामले में चार तारीख अच्छा, सॉरी तीन तारीख रिलेशन के मामले में बढ़िया बना है। अब बात करते हैं चार जून की। <clears throat> चार जून आपका आत्मविश्वास बढ़ाएगा अगर तो बहुत हाई लेवल पर, और गिराएगा तो भी बड़े हाई लेवल पर। ये अप और डाउन दोनों हाई लेवल पर जाएंगे। न्यूट्रल बने रहने के लिए आत्मविश्वास के बढ़ते या गिरते घटनाक्रम में आपको स्थिर रहना है। आप मत हिलिए, आत्मविश्वास बढ़ता है बढ़ जाने दीजिए, गिर जाता है गिर जाने दीजिए। अगर आप स्थिर रहते हैं तो ये बढ़ा हुआ या गिरा हुआ बैलेंस हो जाएगा, बिल्कुल आपके नियंत्रण में आ जाएगा। और आप कुछ ऐसे रिस्क ले सकते हैं, सोचे समझे जाने समझे, जिन रिस्क को लेकर के आपको सफलता प्राप्त हो सकती है। दूसरों पर भरोसा करने से पहले सोच लें, समझ लें, खास करके उन लोगों पर जिन पर आपको ब्लाइंड फोल्डेड भरोसा है। आंख बंद करके भरोसा करने वाले लोगों पर भी एक बार सोचकर भरोसा करें। नई संभावनाएं इस दिन बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए नए काम को शुरू करने के लिए दिन बहुत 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 बेहतर बना है। और अगर आप अपने काम को और बेहतर करना चाहते हैं और अच्छा करना चाहते हैं तो उसमें एड ऑन करने के लिए भी ये दिन बहुत बढ़िया बना है। ये दिन आपको बहुत ग्रेसफुल रखेगा, आपके अंदर कॉन्फिडेंस जैसा मैंने बताया अप या डाउन करेगा, लेकिन उसके बावजूद आपका अपने ऊपर का जो विश्वास है, मतलब कि कॉन्फिडेंस गिरने की कंडीशन में और बढ़ने की कंडीशन में आपका जो स्वयं पर विश्वास है वो ना हिलाएं। देखिए कॉन्फिडेंस और विश्वास, इसमें मैं मानता हूँ थोड़ा सा फ़र्क है। फ़र्क ये है कि जब आप कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, आत्मविश्वास आ जाता है, तो वो आत्मविश्वास थोड़े समय के लिए सपोर्ट करता है या अपोज करता है। लेकिन जब आप, आपका जो स्वयं पर विश्वास है, कॉन्फिडेंस नहीं फील कर रहे हैं, आत्मविश्वास गिर गया, लेकिन आपका स्वयं पर विश्वास है कि भाई मेरा करेज गया, मेरा कॉन्फिडेंस तो गया, लेकिन फिर भी मैं अपने आप को ऑन ट्रैक रख सकता हूँ। ये है आपका स्वयं पर विश्वास, वो दिन भर बना रहेगा। रिलेशन के मामले में इस दिन आप आ, कोशिश करें कि आपका जो पार्टनर है या आपकी जो पार्टनर है उनका आपके ऊपर विश्वास और बढ़ता जाए, बनता जाए, यानी उनकी एक्टिविटीज़ पर ज़्यादा ध्यान देना है, अपनी पर कम करना है, कम बोलना है, कम बताना है, कम करना है, लेकिन वे जो कुछ भी करें उसे अप्रिशिएट करना है, रूड नहीं होना है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जीवन साथी की बातों को ध्यान से सुनने की ज़रूरत भी रहेगी। अब बात करते हैं पाँच तारीख की। पाँच जून का जो दिन है ये आपको <clears throat> सिर्फ उस कंडीशन में दुविधाजनक या एबनॉर्मल कंडीशन में डाल सकता है जब आप अपने बारे में निगेटिविटी से ग्रस्त हो जाएं। अगर आप अपने आप को निगेटिव फील कर जाते हैं तो सारी चीज़ें निगेटिव हो जाएंगी, और अगर नहीं फील करते तो नहीं। कुछ ऐसे आभास हो सकते हैं। आभास का मतलब होता है सपोज, कुछ ऐसा सपोज आपको हो सकता है जहां आपको लगेगा कि अब चीज़ें आपके फेवर में नहीं हैं, लोग आपके पक्ष में नहीं हैं, और इस सिचुएशन का आपको फेवर ना करना आपके लिए लॉसफुल हो सकता है। ये सिर्फ आपको फील होगा, आभास होगा, जबकि सचमुच ऐसा नहीं है। इसलिए गलती करने से बचें। कुछ मामलों में चीज़ों को एज it is चल जाने दें, जो चल रहा है उसे चलने दें, ज़्यादा रोक टोक ना करें। लोगों के आपके लिए जो बिहेवियर है उसमें कोई इफ़ एंड बट आप ना करें, आग्रह ना करें। <clears throat> रिलेशन के लिए थोड़ा होशियार रहें, क्योंकि रिलेशन के मामले में आपका मन डाउटफुल हो सकता है, तो अंदर की डाउट को बाहर बताना भी नहीं है, होशियार रहना है। ओके सिंह राशि, ये आपके लिए था राशिफल एक से पाँच जून तक का। हेलो कन्या राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। कन्या राशि आपके लिए एक जून का जो दिन है <clears throat> ये बढ़िया रहेगा, लेकिन इस दिन आपके अंदर एक रूडनेस भी रहेगी। बढ़िया आपके लिए रहेगा, आपके लिए दिन बुरा नहीं है, लेकिन आपका जो बिहेवियर है या आपका जो एक माइंडसेट है वो दूसरों को अच्छा नहीं लगेगा। हालांकि आप अपने काम के लिए बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होंगे, फोकस्ड होंगे, और इस वजह से आप अपने काम में, अपने टारगेट में सक्सीड हो सकते हैं, लेकिन आपके बिहेवियर की रूडनेस आपकी इमेज को गिरा भी सकती है। इस बात का ध्यान रखना है। वे लोग जो आपके फेवर में हैं उनका सहयोग और अपोज दोनों आपको मिल सकता है, लेकिन सडन मिलेगा, अचानक मिलेगा। अचानक से वो आपके सपोर्ट में आ सकते हैं और आपका सपोर्ट करते करते अचानक किसी इशू पर आपके खिलाफ खड़े हो सकते हैं। तो दोनों मामलों में आपको न्यूट्रल रहना है, उनको वोलाटाइल होने दीजिए, आप मत अस्थिर होइए। रिलेशन के मामले में आपके लिए चूँकि आप वर्चस्व चाहेंगे, कंट्रोल चाहेंगे, इसलिए चीज़ें आपके फेवर में थोड़ी सी कम हैं। अगर आप कंट्रोल वाली बात को साइड करते हैं तो रिलेशन में प्रॉब्लम नहीं आएगी। किसी स्पेसिफिक मामले पे गंभीर निर्णय लेना है, सीरियस डिसीजन लेना है, तो उसके लिए ये दिन बहुत बेहतर है और आप इस चीज़ के लिए पूरे कैपेबल भी रहेंगे। दो जून का जो दिन है आर्थिक लेन देन के लिए बड़ी सावधानी दर्शाता है। अगर इस दिन आप आर्थिक मामलों में लेन देन के लिए सावधानी नहीं दर्शाएंगे तो या तो आपका पैसा कहीं डूब जाएगा या आप किसी ऐसे उधार को ले लेंगे जिसे वापस ना कर पाएँ। दोनों ही कंडीशंस में आपके लिए वर्स्ट स्थिति हो जाएगी। इस वर्स्ट कंडीशन से बचने के लिए सोच करके काम करने की ज़रूरत है। दूसरे लोगों पर भरोसा करने से पहले भी दो बार सोचना है इस दिन, क्योंकि लोग आपको सीधे सीधे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर सकते हैं।
ऐसे लोग भी आपको टकराएंगे जो आपका फ़ायदा उठाएं और आपको पता हो कि ये पर्सन मेरा फ़ायदा उठा रहे हैं या उठा रही हैं। उस मामले में होशियार रहना है। आपको अपने आप को किसी भी लेवल पर, किसी भी पर्सन के सामने, किसी सिचुएशन में कुछ साबित करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि साबित करने के चक्कर में ही आपसे गलतियां होंगी। रिलेशनशिप के मामले में साठ प्रतिशत दिन आपके पक्ष में बना हुआ है। तीन मई का जो दिन है ये आपके यश को बढ़ाएगा, समाज में आपकी इमेज को बनाएगा, घर परिवार में और आपके अपनी सोसाइटी में आपकी इमेज को और इम्प्रूव कर सकता है। आपके द्वारा लिए गए डिसीज़न अच्छे साबित होंगे, लेकिन उन्हीं लोगों के बारे में पहले तो डिसीजंस जो अपने लिए लेंगे वो बढ़िया होगा, और दूसरों के मामले में भी आपके डिसीज़न अच्छे होंगे, लेकिन उन लोगों को ही अपने एडवाइजर्स दें जो आपसे एडवाइस मांग रहे हों या डिसीज़न के लिए या इस मामले में क्या डिसीज़न लें ऐसा पूछ रहे हों। अदरवाइज शांत रहें। फ्यूचर के लिए प्लानिंग करने में ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा। और अगर आप भविष्य की योजना बनाते हैं तो आपको दो बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहला, इकोनॉमिक ग्रोथ कितनी होगी, दूसरा सोशल स्टेटस कितना इम्प्रूव होगा। दोनों चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो बढ़िया रहेगा। इस दिन व्यापारिक मामलों में सफलता के पूरे योग बने हुए हैं। ऑफिस में आपका ग्रेस, आपका ऑरा और बढ़े, इस बात के भी योग बने हैं। और साथ ही साथ रिलेशनशिप में भी तीन तारीख बहुत बढ़िया बना हुआ है। चार जून का दिन एक नई संभावना को तो दर्शाता है, लेकिन आपके अंदर बचकानी हरकतों का इजाफा हो जाएगा, इंक्रीमेंट हो जाएगा, इंक्रीजमेंट हो जाएगा, इस चीज़ की संभावना है। खुद को खुद के बचपने से बचाना है। मीन्स <clears throat> ऐसे मामले जहां आपको लगता है कि यहां रिस्क है, खुद को बचा लें, या आपको बिल्कुल आइडिया नहीं है, बिल्कुल ब्लैंक है सब कुछ, तो वहां भी कदम को पीछे खींचें। खुद को साबित करने की कोशिश ना करें कतई किसी भी हालत में। आपका खुद को प्रूव करने की कोशिश करना ही आपका दुश्मन हो जाएगा इस चार तारीख को। आप जो भी करना चाहते हैं उस मामले में सिर्फ एफर्ट करें, जो रिजल्ट होगा उसके बारे में सोचना बंद कर दें। रिजल्ट बेहतर और आपके फेवर में ऑटोमेटिकली आ जाएगा, लेकिन इंटेंशनली फेवर वाले रिजल्ट के लिए काम करना आपको मुश्किल के मुश्किलों का सामना करा देगा, परेशान हो जाएंगे आप। एक बात का और ध्यान रखना है कि इस दिन आप <clears throat> दूसरे लोगों को प्रभावित भी कर सकते हैं और प्रभावित हो भी सकते हैं। जब आप दूसरों को प्रभावित करेंगे तो आपका प्रभाव जल्दी ख़त्म हो जाएगा, थोड़े समय में गायब हो जाएगा, सेम डे में ही, कुछ घंटे में। लेकिन जब दूसरा व्यक्ति आपको प्रभावित कर देगा तो उसके प्रभाव का जो ऑरा है वो कई दिन तक रह सकता है। इसलिए दूसरों की बातों को सुनकर उन पर तुरंत काम करने की ज़रूरत नहीं है, सोचना विचारना बहुत आवश्यक है। रिलेशन के मामले में चार तारीख बहुत बढ़िया बना हुआ है। पाँच जून का दिन आपको समस्याओं और संकटों के बीच में से निकाल कर ले जाने वाला दिन है, लेकिन जैसा बोला समस्या संकट बने हुए हैं, प्रॉब्लम्स हैं, और उन प्रॉब्लम्स के बीच से ये दिन आपको खींच के निकाल ले जाएगा। लेकिन निकलने की तैयारी होनी चाहिए। तैयारी तब होगी जब प्रॉब्लम्स के बीच से निकलने की मेंटेलिटी आएगी। That means when you accept all your problems कि हाँ मेरी लाइफ में ये प्रॉब्लम है तो है, बट मुझे अपने रास्ते पर आगे बढ़ते जाना है, और सचमुच आप आगे बढ़ जाएंगे। कमिटमेंट किसी को नहीं देनी है, कोई नया काम शुरू नहीं करना है, दूसरे लोगों को अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बताना नहीं, क्योंकि उनकी मदद बिल्कुल मिल नहीं पाएगी। वो व्यक्ति जो अनायास आपकी मदद करने के लिए सामने आ जाए उसकी मदद को मना भी नहीं करना, ले लेनी है, ठीक है। रिलेशन के मामले में ये दिन आपके फेवर में नहीं है, उसका रीज़न ये है कि आपका माइंड थोड़ा डिस्टर्ब रहेगा, अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कन्या राशि, ये था आपके लिए राशिफल 1 से 5 जून तक का। हेलो तुला राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। तुला राशि आपके लिए 1 जून का जो दिन है ये देखिए दिन बुरा नहीं है, लेकिन लोगों के विरोधों का सामना करना पड़ सकता है और लोगों के विरोधों का सामना करने की पूरी क्षमता आप में होगी, कैपेबिलिटी पूरी रहेगी, आपके पास लॉजिक्स पूरे होंगे, लेकिन आपको दूसरों का ध्यान देने की बजाय अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ना चाहिए और आप सक्सीड भी हो जाएंगे, ग्रेसफुल भी हो जाएंगे। इस चीज़ का ध्यान रखिए। किसी काम को करना चाहते हैं उसके लिए बिल्कुल ये दिन परमिशन देता है कि आप उस चीज़ को करें। जिस चीज़ में आप आगे बढ़ना चाहते हैं उसमें आगे जा सकते हैं। ये दिन आपको आर्थिक मामलों में, व्यापारिक मामलों में एक सफलता दिखाता है और साथ ही साथ सोशल इमेज आपका अप डाउन दोनों हो सकता है, ऊपर और नीचे हो सकता है। जब आपके विरोधी हावी होंगे तो आप डाउन फील करेंगे, लेकिन जब आप उनका सामना करके आगे निकलने की कोशिश करेंगे तो अप फील करेंगे और अल्टीमेटली आपका सोशल स्टेटस ऊपर ही रहेगा। रिलेशन के मामले में ये दिन फेवर में है। 2 जून आपको एक हाई एनर्जी प्रोवाइड करेगा, लेकिन इस हाई एनर्जी को सही तरीके से इस्तेमाल करना है। पहला काम, आप अंदर अपने बहुत क्षमता, ऊर्जा या मोटिवेशन फील करेंगे, लेकिन कुछ दिखावे के लिए नहीं करना है। उसी चीज़ पर अपनी एनर्जी को लगाना है जो रूटीन बेसिस प्रोग्राम आपके चल रहे हैं, जो रूटीन काम चल रहा है उसी पर लगाइए। अगर जॉब चल रही तो अपनी एनर्जी को जॉब पर लगाइए, बिजनेस चल रहा है तो बिजनेस पर लगाइए। आपको एडिशनल चीज़ों पर फोकस इस दिन नहीं करना है क्योंकि उसमें सक्सीड नहीं होंगे, इस बात का ध्यान रखें। वे लोग जो आपको नीचा दिखाना चाहते हैं या आपको डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं लगातार, उन लोगों से जीतने के पूरे योग हैं। That means कि आप विन करें, इस चीज़ की संभावना है। लेकिन एक ऐसी सिचुएशन जहां आप स्पेसिफिक किसी मामले को टारगेट करके काम कर रहे हैं, वहां पर आपके सक्सीड होने की संभावना ज़्यादा बनी है। रिलेशन के मामले में एनर्जी लेवल थोड़ा हाई रहेगा, उसके बावजूद बहुत बढ़िया रहेंगे, चीज़ें आपके पक्ष में रहेंगी और आपके अंततोगत्वा सम्मान में वृद्धि हो, इस चीज़ के संकेत मिल रहे हैं।
तीन जून का जो दिन है ये ट्रायंगुलर सिचुएशंस में चीज़ों को आपके फेवर में लाता है। पॉइंट वन, पॉइंट टू, आपको आगे फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा फ्यूचर रेडी होने की ज़रूरत है और पॉइंट थ्री, आपको एक बढ़िया प्लान की ज़रूरत है। आपके प्लान के अकॉर्डिंग चीज़ें मुड़नी शुरू होंगी अगर आप ये करते हैं तो। लेकिन अगर अगले एक हफ्ते या दस दिन के लिए कोई प्लानिंग करते हैं और छोटा सा टारगेट बनाते हैं तो उसके अचीव होने की पूरी संभावना बनी हुई है। लेकिन जब आप प्लान करें या टारगेट बनाएं तो जब तक टारगेट पूरा ना हो दूसरों को उसके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है। इस बात का ध्यान रखें कि इस दिन आप अपने अंदर एक हिम्मत महसूस करेंगे, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा आत्मविश्वासी होकर कोई भी निर्णय लेने से खुद को बचाना होगा। रिलेशन के मामले में तीन तारीख बहुत बढ़िया बना हुआ है। चार जून का जो दिन है ये आपको एक सेटिस्फैक्ट्री पोजीशन तक ले जा सकता है जहां आप अपने आप में एक आत्मसंतुष्टि की भावना फील करेंगे। ये वो मोमेंट है जो आपको बाकी की प्रॉब्लम से थोड़े समय के लिए कट कर देगी। इस पूरी सिचुएशन को एंजॉय करना है, अडॉप्ट करना है। इस पूरे मामले में खुद को खुश रखें ताकि आपके माइंड में एक रिफ्रेशमेंट आ सके, फ्यूचर के लिए रेडी हो सकें। आने वाले समय में चीज़ें आपके पक्ष में होंगी। इस दिन <clears throat> अगर लोग आपसे मित्रता करने के लिए आगे आते हैं तो आपके मित्रों की संख्या बढ़ेगी, लेकिन ये तब डिपेंड करेगा जब लोग पहल करें, आपको पहल नहीं करनी है। परिवार में और समाज में आपके सम्मान में वृद्धि होगी और रिलेशनशिप में चार तारीख बढ़िया बना हुआ है। पाँच जून का जो दिन है ये आपको सुखद समाचार दे सकता है। दूर रहने वाले किसी मित्र या रिश्तेदार वगैरह से मुलाकात होने की संभावना है या उनका आना आपके यहाँ हो सकता है। अगर अपनी राह आगे बनाने के लिए प्रयासरत हैं तो अंदर से एक मोटिवेशन और एक कॉन्फिडेंस आप फील कर सकते हैं। लेकिन नए काम को शुरू करने के लिए दिन बढ़िया नहीं है, थोड़ा रुकें क्योंकि अभी आपके मन में जल्दबाजी वाली भावना होगी और पाँच तारीख को कोई भी काम जल्दबाजी में आकर के या एक बार सोच करके नहीं करना है। उस पर थोड़ा सा विचार विमर्श करके अपनी योजना को सही अनुरूप में मोड़ करके मॉडिफाइड करके तब आपको काम करना है, तभी आप सक्सीड होंगे। इस दिन दूसरे लोग जिनकी उम्र आपसे पंद्रह से बीस वर्ष या उससे ज़्यादा है वे आपको धोखा दे सकते हैं, अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको एक ऐसी सिचुएशन में डाल सकते हैं जहां आप अपने आप में रिग्रेट फील करना शुरू करें। तो इन सब चीज़ों से बचें। रिलेशनशिप के मामले में पाँच तारीख अच्छा दिन है। तो तुला राशि, यह था आपके लिए राशिफल एक से पाँच जून तक का। हेलो वृश्चिक राशि यानी कि स्कॉर्पियस, आपके लिए एक जून का जो दिन होगा एक जून का दिन अच्छा होगा। आप जिस काम में आगे बढ़ना चाहते हैं अंदर से बड़ा पुश और मोटिवेशन फील करेंगे। आप एक बार आगे बढ़ेंगे, लोग आपको फॉलो कर सकते हैं, आप उदाहरण बन सकते हैं इस दिन। आप लीडरशिप की पोजीशन या उस भूमिका को निभाने में कैपेबल हो सकते हैं इस दिन। लोग आपका अनुसरण करें, इस तरह की संभावनाएं बनी हुई हैं। एक बार लेकिन आपने कोई लक्ष्य आज बना लिया एक तारीख को, तो इस दिन आप अपने लक्ष्य को पूरा किए बिना पीछे हटने वाली टेंडेंसी में नहीं आएंगे। आप मर्सीलेसली, मर्सीलेसली मतलब बिना दया की भावना के अपने टारगेट की ओर बढ़ते जाएंगे। थकान होने पर आप अपने ऊपर भी दया नहीं करेंगे, काम में लगे रहेंगे, जो बढ़िया बात है। रिलेशनशिप के मामले में ये दिन बहुत अच्छा बना है, पॉजिटिव है। और लेकिन ध्यान एक बात का ये रखना है कि आप अपने रिलेशन में, जो आपके पर्सनल रिलेशनशिप हैं, उसमें उसमें ज़्यादा होप ना रखें। चीज़ें बिल्कुल पॉजिटिव हैं। दो जून का जो दिन है ये आपको एक पैशनेट पर्सन के तौर पे तब्दील कर देगा, बदल देगा। और ये पैशन अगर आप किसी स्पेसिफिक चीज़ पर इस्तेमाल करते हैं तो उसमें सक्सीड हो जाएंगे, और अगर पैशन आपका डिस्ट्रैक्ट हो गया तो फिर मामला गया। वे सिचुएशंस जहां आपको लगता है कि आपको पहल करनी चाहिए, एक्चुअली आपको सही लगता है और आपको पहल करने की ज़रूरत है। पिछले कुछ समय से अगर आप एक उधेड़बुन में थे, एक थिंकिंग में थे, तो उस थिंकिंग से आगे निकलें, पहल करें और चीज़ों में सक्सेस को हासिल करें। ये दिन सक्सेस दिखाता है, ग्रोथ दिखाता है, नए काम के शुरुआत को भी दिखाता है। व्यापारिक मामलों में, आर्थिक मामलों में, घरेलू मामलों में, पर्सनल मामलों में सफलता दिखाता है। ध्यान सिर्फ इतना रखना है कि अपने पैशन की वजह से आप किसी को हर्ट ना करें। रिलेशन के मामले में दिन अच्छा बना हुआ है। तीन जून का दिन आपको डरा देगा, आपको एक प्रकार की इनसिक्योर फीलिंग देगा, जहां आपको इस इनसिक्योर फीलिंग की एक्चुअली कोई ज़रूरत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डरने का काम नहीं है, कोई आपको अपोज नहीं कर रहा, बट लेकिन एक डर आपके अंदर रहेगा, एक हेजिटेशन अंदर रहेगी। ये हेजिटेशन आपको अंदर से इंट्रोवर्ट करने का काम करेगी, लेकिन दिन के ख़त्म होने के साथ साथ ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, आप वापस अपने फॉर्म में आ जाएंगे। इस दिन आप फूक फूक कर कदम रखें, ऐसे इंसान होंगे, सोच समझ करके काम चलें, बिना दूध से जले हुए छाछ को फूक फूक कर पिएं, ऐसी मेंटेलिटी आपकी रहेगी। कहावत है ना, दूध का जला छाछ भी फूक के पीता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि लोग घबरा जाते हैं और उस घबराहट में बिना दूध से जले हुए छाछ को फूक रहे होते हैं, तो उस चीज़ की ज़रूरत नहीं, लेकिन बट लोग कर रहे होते हैं। तो ये वाला सिचुएशन हो सकता है आपके साथ। इस दिन अपने किसी नए प्लान पर काम करने की हिम्मत या एक तरह का रिस्क लेना बिल्कुल आपसे हो नहीं पाएगा, तो कोई बात नहीं, इस दिन को ईजी जाने दें, शांत रहें, अपने मन में जो निगेटिविटीज़ हैं वो किसी से शेयर ना करें, कूल रहें। रिलेशन के मामले में भी आपका अपने पार्टनर के ऊपर एक स्लाइटली डाउट बना रहेगा।
चार जून का दिन आपको हिम्मत देता है, करेज देता है, लेकिन साथ ही साथ स्ट्रगल भी देता है। इस स्ट्रगल से भागिएगा नहीं, क्योंकि वो करेज, वो हिम्मत इस स्ट्रगल का सामना करने और इसको निचोड़ने में, सिचुएशन को निचोड़ कर अपना फ़ायदा निकालने में काम करेगा। ठीक है, इस पूरे मामले में आपको प्रॉब्लम चाहे छोटी दिख रही हो या बड़ी, सभी को आसानी से मैनेज किया जा सकता है। बस आपको शुरुआत करने की देर है। शुरू कर देंगे तो मैनेज हो जाएगा, नहीं करेंगे तो गया। आप अपने रिफ्लेक्शन से परेशान ना हो। रिफ्लेक्शन मीन्स आपका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, ये होगा तो वो होगा, वो होगा तो ये होगा, ये होगा तो पता नहीं क्या होगा, इस तरह की फीलिंग को निकाल दीजिए दिमाग से, क्योंकि ये फीलिंग आपको डिस्टर्ब, डिस्ट्रैक्ट और डीमोटिवेट कर देगी। रिलेशन के मामले में दिन थोड़ा अच्छा बना हुआ तो है, लेकिन अगर आपके पार्टनर की ओर से आपके लिए कुछ इश्यूज क्रिएट किए जाते हैं तो आपको उन्हें शांति से मैनेज करना है। वैसे इस दिन आपका गुस्सा थोड़ा तेज हो सकता है, इसलिए थोड़ा कोशिश करें, अदरवाइज गुस्सा आ गया तो फिर पार्टनर के साथ झगड़ा हो सकता है। लेकिन बना हुआ सिचुएशन बिल्कुल सही है। पाँच जून का जो दिन है ये आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को बैलेंस करने का काम करेगा। आपके माइंड में जजमेंटलनेस आ सकती है, लोगों के बारे में आपकी ओपिनियन एक्स वाई जी कुछ भी हो सकती है, या ए थी तो बी हो जाए, बी थी तो सी हो जाए, ऐसी हो सकती है। ध्यान ये रखना है कि ये दिन ज्ञानार्जन के लिए बहुत बढ़िया है, नॉलेज गेन करने के लिए। ज़रूरी नहीं पढ़ाई की बात है, आपकी एज पचास साल है, आप बिल्कुल नहीं पढ़ते तो भी ज्ञान मिल सकता है। ज्ञान कहीं से मिल सकता है, बारह साल का, दस साल का बच्चा भी ज्ञानी हो सकता है। लोगों की बातें, स्थितियाँ, परिस्थितियाँ और सिचुएशन आपको ज्ञान देंगी, नॉलेज देंगी। उन नॉलेज को अडॉप्ट करना है। इस दिन आप जानबूझ करके कोई भी ऐसा काम ना करें जिसके लिए फ्यूचर में आपको रिग्रेट होना पड़े। और अगर कहीं ऐसा लगता है कि मुझे एक न्याय करने की ज़रूरत है तो न्याय की देवी की तरह आंख पे पट्टी बांध के नहीं, आंखें खोल कर न्याय करिएगा। ठीक है, इस चीज़ को समझें। आंखें खोल कर मतलब जानें, समझें कि क्या कहा जा रहा है, क्या सिचुएशन है और मैं क्या कर रही, क्या कर रहा हूँ, तभी आप सही न्याय कर पाएंगे। रिलेशन के मामले में दिन अच्छा तो बना है, लेकिन इस दिन आपके पार्टनर के द्वारा आपको जज किए जाने की संभावना है। तो वृश्चिक राशि, यह था आपका राशिफल एक से पाँच जून तक का। हेलो धनु राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। धनु राशि, एक जून का जो दिन आपके लिए है ये <clears throat> थोड़ा सा चुनौतियों और संघर्षों से भरा होगा। इन चुनौतियों और इन संघर्षों में दो सिचुएशन में आप फंस सकते हैं। पहला, एक फ्रेंडली चुनौती बनी हो, फ्रेंडली संघर्ष बना हो, और दूसरा आपके दुश्मनों द्वारा बनाया गया हो। दोनों परिस्थितियों में जीतने की संभावना आपकी ही है। अगर आप हार मानने से मना कर देते हैं तो डोंट गिव अप, हार मत मानिए और जीतेंगे आप। लेकिन अपनी योजनाओं पर उसी तरह से कायम रहें, उसी तरह से चलें जैसा आपने प्लान किया है।
ड्यूरिंग द स्ट्रगल नई स्ट्रेटजी बनाना आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा, तो आप अपनी पुरानी स्ट्रेटजी पर काम करें, जीत जाएंगे। किसी नए काम को इस दिन ना शुरू करें, अपनी योजना के बारे में दूसरों को ना बताएं, दूसरों से लाभ उठाने की कोशिश ना करें। सिचुएशनली कोई आपको बेनिफिट दे रहा है तो होने दें, मना मत करें। रिलेशन के मामले में दिन अच्छा नहीं है, झगड़ा होने की संभावना है। दो जून का दिन सिचुएशन को आपके फेवर में ला सकता है और साइमल्टेनियसली दो मामलों को हैंडल करने की पावर देगा, लेकिन तीसरे की ओर आपको नहीं देखना है। तीसरे की ओर देखना मतलब तीनों काम को खराब कर देना है, ठीक है। इकोनॉमिकल सेक्टर में, फिनेंशियल मामलों में, कैरियर के मामलों में, बिजनेस के मामलों में आपके द्वारा लिए गए डिसीजन सही होंगे, आपके द्वारा उठाए गए कदम सही होंगे, लेकिन लालच आपको नहीं करना है, ठीक है। आपके पास दो चीज़ है, दूर कहीं दस चीज़ है, उस दूर का लालच मत करिए क्योंकि उस दूर के चक्कर में ये दो भी चले जाएंगे, तो इस बात का ध्यान रखें। अगर आप किसी तरह की सट्टेबाजी या स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उस चीज़ से आपको इस दिन दूर रहने की संभावना है, क्योंकि लालच इस दिन बहुत ज़्यादा हो सकता है और उस लालच की वजह से नुकसान भी बहुत बड़ा हो सकता है। रिलेशनशिप के मामले में ये दिन बढ़िया बना हुआ है। अब बात करते हैं तीन जून की। एक परिवर्तन दिखता है, लेकिन साथ ही साथ ईश्वर की कृपा और अनुकंपा भी दिखती है। कुछ ऐसे कर्मा आपके हैं आपकी लाइफ में, प्रेजेंट लाइफ में, जिनका प्रतिफल आपको इस दिन मिल सकता है। पॉजिटिव या निगेटिव दोनों हो सकता है। आपको हर चीज़ को पॉजिटिवली लेना है, क्योंकि कर्म का प्रतिफल ईश्वर की ओर से आता है, तो वो अच्छा या बुरा जो आता है आप स्वीकार करें। इस दिन आप अपने फ्यूचर के बारे में अगर एक ऐसी प्लानिंग करते हैं कि आपको क्या करना है और सिर्फ और सिर्फ अपने लिए करना है, जिसमें दूसरों के नुकसान की संभावना या बात नहीं है, तो आपके प्लान्स बड़े अच्छे होंगे और आप उस पर काम कर सकते हैं। ये परिवर्तन आपकी बेहतरी के लिए होगा। छोटे मोटे परिवर्तन इस दिन होंगे जो आपके व्यवहार में या आपके सिचुएशंस में होंगे। इन परिवर्तनों को होने दीजिए क्योंकि ये आपके लिए लाभकारी हैं। बड़े निर्णयों को इस दिन टाल दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। रिलेशनशिप के मामले में दिन कंफर्टेबल और कैजुअल तो बना है, लेकिन आपको अपने रिलेशन में अगर अभी तक आपने कमिटमेंट नहीं दी है तो तीन तारीख को एक और दिन रुकने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं चार जून की। चार जून का दिन टू वे सिचुएशंस में एक बार फिर से आपको फेवर में ले आएगा। परिस्थितियां आपके पक्ष में अनायास भी मुड़ जाएंगी। वो मार्ग, वो रास्ता जो अभी प्रेजेंट टाइम में आपको फ़ायदे का नहीं दिख रहा या आपके लिए परेशानी कर रहा, आगे चल के आपके फेवर में वापस तब्दील हो जाएगा और कन्वर्ट हो जाएगा।
<clears throat> अगर स्पेसिफिक मामलों में आप अचीवमेंट चाहते हैं तो उसके लिए दिन बढ़िया है। योजना बनाने के लिए दिन बहुत अच्छा है। व्यापारिक मामलों में, आर्थिक मामलों में यह दिन प्रगति भी दिखाता है, लेकिन साथ ही साथ आपके सम्मान का बढ़ना भी दिखाता है। सम्मान एक ऐसी चीज़ है, आपका फेम एक ऐसी चीज़ है जिसे एडॉप्ट करना है। अगर आप एडॉप्ट नहीं करेंगे तो वो क्षणिक होगा और कुछ समय में ख़त्म हो जाएगा। लोगों की आपके बारे में क्या राय है ये सोचने की ज़रूरत आपको कतई नहीं है, बल्कि ये सोचना है कि आप अपने फ्यूचर को और बेहतर कितना कर सकते हैं। इस तरह की मेंटालिटी रखिए। रिलेशन के मामले में चार तारीख अच्छा बना है। पाँच जून का दिन एक संभावनाओं के द्वार को खोलेगा जो अनंत हो सकती हैं, लेकिन इसके लिए पहल आपको करनी है। अगर आप सिचुएशंस को अपने फेवर में रखना चाहते हैं तो कुछ मामलों को let go कर दें, एज it is जैसा चल रहा है चलने दें, हस्तक्षेप ना करें। लेकिन जब ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में हों या आपके द्वारा हो रही हों तो उसी समय में आप अपने भविष्य की योजना पर भी काम करें। अगर आपके पास एक अच्छी फुल प्रूफ योजना है, फुल प्रूफ नहीं भी है, सिर्फ एक योजना भर है, खाका भर है, तो उस योजना के ऊपर काम करके सक्सीड हो सकते हैं। अगर आर्थिक मामलों में तरक्की चाहते हैं तो इस दिन प्रयास करें। अपने जॉब के मामले में कुछ ग्रोथ चाहते हैं तो इस दिन प्रयास करें। नई जॉब के लिए आवेदन कहीं करना है तो इस दिन प्रयास करें, आपके लिए बढ़िया रहेगा। रिलेशन के मामले में पाँच तारीख अच्छा बना हुआ है। तो धनुराशि, यह था आपके लिए राशिफल एक से पाँच जून तक का। हेलो मकर राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। मकर राशि, एक जून का जो दिन आपके लिए है ये एक के बाद एक समस्याओं को ला सकता है। समस्याएं आती हैं तो आने दीजिए, आप अपने काम पर बने रहिए, समस्याओं को साइड में चलने दीजिए। और अगर किसी ऐसे मामले में है या ऐसी सिचुएशन बनी है जहां उन सारी समस्याओं ने आपके लिए मुसीबत कर दी है तो किसी एक पर टारगेट करिए, एक पर फोकस करिए और आप उससे बाहर हो जाएंगे। ये दिन दूसरों की मदद करने का कतई नहीं है, इस दिन हेल्प योरसेल्फ वाला मामला है। आप अपनी मदद करें, अपने आप को ग्रेसफुल रखें, अपनी हेल्थ का विशेष ध्यान आपको रखना है क्योंकि स्वास्थ्य में प्रॉब्लम्स आने की संभावना बनी है। लेकिन साथ ही साथ ये सारी डिस्क्रिपेंसीज के बावजूद आपके लिए अचीवमेंट की भी संभावनाएं बनी हैं, तो उस अचीवमेंट को हासिल करने के लिए बस आपको कमर कसना और आगे बढ़ना है। रिलेशन के मामले में दिन अच्छा नहीं है। दो तारीख सिचुएशन को जो एक तारीख को थोड़ी डिसबैलेंस थी वापस बैलेंस करने का काम करेगी, लेकिन इस बैलेंसिंग सिचुएशन में आपको खुद भी बहुत कुछ बैलेंस करने की ज़रूरत पड़ेगी और अगर आप खुद बैलेंस करने की कोशिश करते हैं तो बेहतर कर पाएंगे। ध्यान ये देना है कि इस पूरे मामले में आप अपने माइंडसेट को पॉजिटिव, न्यूट्रल बनाए रखें। बायस बिल्कुल होने की ज़रूरत नहीं। जितना कम बायस रहेंगे उतना सही डिसीज़न ले पाएंगे। अपने आप को खुद से भी बायस होने से थोड़ा सा बचाना है और उसका तरीका है सोचें नैतिकता क्या कहती है।
मोरल्स के अकॉर्डिंग क्या सही है और जो मोरल्स के अकॉर्डिंग सही है वही काम करिए। ये दिन आपको सफलता तो दिलाता है, लेकिन तभी जब आप अंदर से एक कॉन्फिडेंस फील करें, अंदर से एक कॉन्फिडेंस फील करेंगे, एनर्जी और उस तरह का होगा और आप सक्सीड हो जाएंगे। रिलेशन के मामले में ये दिन सिचुएशन को वापस रिवाइव करने में बहुत हेल्प करेगा, अदरवाइज अच्छा बना हुआ है। तीन जून का जो दिन है ये आपके लिए बुरा नहीं है, अच्छा है, लेकिन इस दिन आप अपनी बात को हर हालत में ऊपर देखना चाहते हैं, मनवाना चाहेंगे। इस वजह से आपके साथ लोगों का बिहेवियर आपको न जमे ऐसी सिचुएशन बन सकती है। कई मामलों में लोग आपको छोड़ रहे हैं या लोगों ने छोड़ दिया है, ये फीलिंग आ सकती है। आपको अपने आप में झांकना होगा कि कहीं सारी गलती आपकी तो नहीं है, और अगर है तो उसे सुधारिए। ज़रूरत से ज़्यादा आग्रह, ज़रूरत से ज़्यादा की होप आपको इस दिन निराश करने का काम करेगी, तो इस चीज़ के लिए सावधान रहें। रिलेशन के मामले में दिन चालीस प्रतिशत आपके पक्ष में है। चार जून का जो दिन है सिचुएशन को आपके हाथ में ले आएगा वापस, लेकिन ये डिपेंड आप पे करेगा कि आप उस सिचुएशन को कैसे यूज़ करते हैं, बेनिफिट में या नॉन बेनिफिट में। आप चीज़ों में आगे बढ़कर सक्सीड होना चाहते हैं तो दिन सपोर्ट करेगा, लेकिन इस दिन एक कैजुअलनेस बनी रहेगी। आप जानते होंगे आपको क्या करना है, लेकिन करेंगे नहीं। आपको पता होगा ये आइडिया बिल्कुल सही है, लेकिन काम नहीं करेंगे। लेकिन इस पूरे मामले में अगर आप सिर्फ अपने दिल की सुनकर चलते हैं तो सक्सीड हो जाएंगे, इस चीज़ का ध्यान दें। रिलेशन के मामले में दिन बहुत अच्छा है। पाँच जून का दिन कैप्रिकॉन आपको कुछ छोटी मोटी समस्याओं में दिन भर घेरे रहेगा। इन छोटी मोटी समस्याओं को इग्नोर करके टारगेट पर रहे, टारगेट पर लगे रहे, आपके टारगेट का मिस होना इम्पॉसिबल है। अगर छोटी मोटी प्रॉब्लम्स जो आती हैं इन पर आप फोकस करते हैं तो ये बड़ी हो जाएंगी, लार्जर हो जाएंगी। लार्जर क्यों होंगी? क्योंकि आपका दिमाग इनको लार्जर कर देगा। प्रॉब्लम कुछ नहीं है बट बढ़ा ले जाएंगे। जैसे मान लीजिए किसी ने आपके लिए कह दिया कि अरे यार आज तुमसे तो ये काम नहीं हो सकता, चाहे जो कर लो। इंडिया में कहते हैं ना, तुमसे ना हो पाएगा। डिमोटिवेट हो जाते हैं लोग इस लाइन से, आप भी हो जाएंगे। अगर कोई आपको कहता है कि अरे ये वाले काम में पॉसिबिलिटी नहीं है, नहीं हो सकता, ये हो सकता, वो दुनिया भर की फालतू की बातें, तो आपको अपने आप को सिर्फ इतना समझाना है कि let me try, मुझे कोशिश करनी है, कोशिश करते रहनी है। एक और बात का ध्यान रखिएगा कि इस दिन आप अपनी कुछ पुरानी प्रॉब्लम से भी बाहर निकलने की प्रक्रिया में होंगे, और जब कुछ पुरानी सिचुएशंस रिजॉल्व हो रही हों तो उनका दोहन करें, फ़ायदा उठाएं। रिलेशन के मामले में पाँच तारीख बहुत बढ़िया नहीं है। तो कैप्रिकॉन, ये था आपके लिए राशिफल एक से पाँच जून तक का।
हेलो कुंभ राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। कुंभ राशि आपके लिए एक जून का जो दिन है बढ़िया रहेगा, ग्रेसफुल रहेगा। आप अपनी योजनाओं पर काम करें, आपको सफलता मिलने की पूरी संभावना है। भविष्य में आर्थिक मामलों में आप कितनी प्रगति करेंगे इसकी प्लानिंग करें। देखिए, आप सिर्फ प्लानिंग में फेल हो रहे हैं और कोई प्रॉब्लम नहीं है। सही प्लान करें और प्लान करके उस पर काम करें, सक्सीड हो जाएंगे। वे मामले जो आपके नियंत्रण में आ सकते हैं उन पर आपको काम करके सफलता लेनी है, और वे मामले जिनके बारे में आपको एग्जैक्टली पता है कि ये मेरे नियंत्रण से बाहर हैं, वहाँ से खुद को हटा लीजिए। रिलेशन के मामले में ये दिन बढ़िया है और आर्थिक प्रगति के मामले में भी ये दिन बहुत बढ़िया है। दो जून का जो दिन है ये कुछ करके दिखाने का है। अगर आप कुछ करते हैं तो ये दिखेगा, लोग अप्रिशिएट करेंगे। लेकिन जब आप कर रहे होंगे तो आपको हूटिंग का सामना करना पड़ सकता है। तो करते समय किसी पर ध्यान नहीं देना। काम करते समय लोग अप्रिशिएट भी कर सकते हैं, हुट भी कर सकते हैं, सबको इग्नोर कर दीजिए और आप वो करें जो आपका दिल कहता है। अगर आपको लगता है ये तो ये, वो तो वो, और आप इसकी परवाह ना करें कि आपके दिल की बात को लोग कैसे लेंगे। लोगों का माइंडसेट जजमेंटल हमेशा रहता है, उसके बारे में सोचना नहीं है। हो सकता है कि इस दिन दो तारीख को लोग आपको इस तरह की इंकरेजमेंट देने की कोशिश करें जो आपको बड़ा खुश कर दे। न्यूट्रल बने रहना है। सम दुखे समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो, मतलब होता है कि सुख और दुख, लाभ और हानि दोनों में स्थिर बने रहना। तो आपको सिर्फ स्थिर बने रहना है, जो हो रहा है होने दीजिए, सराउंडिंग में चलने दीजिए। आप अपने अंदर एक स्थिरता को बनाए रखें, आपके लिए बहुत फ़ायदा होगा। रिलेशन के मामले में दिन बढ़िया बना हुआ है। अब बात करते हैं तीन तारीख की। तीन तारीख आपको एक डिस्करेजमेंट दे सकता है। ये डिस्करेजमेंट, ये लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, ये सब आपके दिमाग में होगा। बाकी कोई सिचुएशन नहीं है जो डिस्करेज करे, कोई सिचुएशन नहीं जो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस क्रिएट करे। आपका सोचना ही आपको पीछे खींच देता है। आप अपनी सोच को नियंत्रित करें। वो चीज़ें जो आपके लिए प्रॉब्लम बन सकती हैं पहले कोशिश करिए, जब बनेगी तब देख लेंगे। ठीक, जैसे कभी-कभी होता है ना कि आपने एक प्लान किया, आप उस प्लान पर काम करना चाहते हैं और आपने सोचा दुनिया भर की मुश्किलें आ सकती हैं, आपने प्लान पर काम ही नहीं किया, शुरुआत ही नहीं की। तो भाई जब शुरू ही नहीं किया तो फिर सक्सेस होंगे या नहीं होंगे इसको, इसका पता भी नहीं लगाया जा सकता। शुरू हो जाइए और जो प्रॉब्लम्स आनी है अपने बारे में सोचिए कि जब प्रॉब्लम्स आएंगी then I will manage that, और वो एक्चुअली मैनेजेबल है। अगर किसी स्थिति में आप, इसके अलावा अगर किसी स्थिति, किसी सिचुएशन में आप स्टक हैं, फंसे हुए हैं, तो वहाँ पर आपने खुद को फंसा रखा है। खुद को वहाँ से बाहर निकालने के लिए थोड़ा सा इंट्रोवर्ट होकर फोकस करिए खुद पर, आप निकल आएंगे। रिलेशनशिप के लिए तीन तारीख बहुत बढ़िया नहीं बना हुआ है। अब लेते हैं चार जून। चार जून का जो दिन है ये आपको पैशनेट करेगा। आपका पैशन इस दिन हाई रहेगा और आप अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए अगर पैशनेटली काम करते हैं तो वो हो जाएगा। लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि आपको दूसरों की परवाह नहीं करनी, कोई क्या कह रहा क्या नहीं कह रहा, किसी का फ़ायदा है नुकसान है, सब छोड़ दीजिए।
अपने लक्ष्य पर बने रहें और अपने लक्ष्य को अचीव करें, पूरा अचीव करने की संभावना है। लेकिन इस दिन इस बात का भी ध्यान रखना है, दो चीज़ें होंगी। पहला, आप अपने से पंद्रह साल नीचे व्यक्तियों को, पंद्रह साल से छोटे व्यक्तियों को प्रभावित करके अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, और बिल्कुल ऐसे ही अपने से पंद्रह बीस वर्ष बड़े व्यक्तियों के द्वारा प्रभावित होकर के इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो ये वाइस वर्षा चलेगा, ध्यान रखना है। एक और बात का ध्यान रखें कि लव रिलेशन में इस दिन बिल्कुल पैशनेट नहीं होना, ये आपको और ज़्यादा मुसीबत में डाल देगा। आपके लव रिलेशन में तलखियाँ आ जाएंगी। और वैवाहिक संबंधों में अपने साथी की बात को थोड़ा सा ध्यान से सुनना, सुनने का दिखावा करना आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। रिलेशनशिप में थोड़ी तलखियाँ आ सकती हैं सारे तरह के, और आपके व्यापारिक मामलों में, जॉब के मामलों में आपको ग्रोथ मिले ऐसी संभावना इस दिन बनी हुई है। अब लेंगे पाँच तारीख। <clears throat> पाँच जून का दिन, देखिए पाँच जून का दिन एक संभावना को दर्शाता है, लेकिन ये संभावना सिर्फ उस कंडीशन में है जब आप इसके लिए माइंड से प्रिपेयर हो कि हाँ आपको कुछ अचीव करना है। क्या अचीव करना है वो बाद में देख लेंगे। ये संभावना उस तरह की है जैसे हम कभी-कभी लाइफ में चाहते हैं कि कुछ बेहतर हो जाए, बट हम समझा नहीं सकते क्या हो जाए। उस चीज़ के लिए अंदर एक मोटिवेशन फील करेंगे। तो अगर किसी योजना पर काम करना है तो इस मोटिवेशन को उस योजना पर डाल सकते हैं। अगर किसी चल रहे प्रोजेक्ट को और बेटर करना है तो इसी मोटिवेशन को उस प्रोजेक्ट की ओर मोड़ के और बेटर कर सकते हैं, मतलब स्पीड अप कर सकते हैं। इन चीज़ों के अलावा एक गुड न्यूज़ मिल सकती है आपको। गुड न्यूज़ मतलब किसी भी तरह की गुड न्यूज़ कहीं से मिल जाए। दूसरे, आपके पुराने दोस्तों से, रिलेटिव से आपका मिलना जुलना या बातचीत होने की संभावना भी बनी हुई है। तो ये सारी चीज़ें एक तरह से आपके फेवर में है और रिलेशनशिप में पाँच जून बहुत बढ़िया बना है। तो कुंभ राशि, ये था आपके लिए राशिफल एक से पाँच जून तक का। हेलो मीन राशि, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। मीन राशि आपके लिए एक जून का जो दिन है ये पैशनेट दिन तो रहेगा, लेकिन इस दिन की जो एनर्जी है ये बड़ी हाई होगी। इस एनर्जी को आप अपने डैमेजेस को मैनेज करने के लिए कर सकते हैं जो पास्ट में थे, अपने काम को स्पीड अप करने के लिए कर सकते हैं, आप नई परियोजनाओं पर काम कर सकते हैं, <clears throat> कुछ अचीव करना चाहते थे तो उसमें भी सफलता मिलेगी। एक जून का दिन कई संभावनाओं के द्वार खोलता है। आप नई नए प्रोजेक्ट्स को शुरू कर सकते हैं, नया काम शुरू कर सकते हैं। सफलता प्राप्त करने के दृष्टिकोण से आपको एनफ एनर्जी और पैशन और मोरल और मोटिवेशन सब कुछ फील हो जाएगा। लेकिन रिलेशन के मामले में ये दिन फेवर नहीं करता है, तो इस बात का ध्यान रखें। और रिलेशन के मामले में फेवर क्यों नहीं करता? क्योंकि ये हाई एनर्जी आपको रिलेशन में एक तरह का स्वामित्व लेने की, एक तरह का कंट्रोल लेने की कोशिश करता हुआ दिखेगा, तो वो प्रॉब्लम कर जाएगी। बाकी कोई इशू नहीं है। दो जून का जो दिन है ये एंजॉयमेंट का दिन है, परिवार के साथ खुश रहेंगे।
एक छुट्टी भी ले सकते हैं या ले लेना चाहिए। एक्चुअली अगर आप ले सकते हैं तो छुट्टी ले लीजिए और परिवार के साथ दिन को बिताइए। ये दिन जितना ज़्यादा आप फैमिली के साथ निकालेंगे, आपका खुद का एनर्जी और उतना पॉजिटिव होता जाएगा। जितना एनर्जी आपकी पॉजिटिव होगी उतना फ्यूचर में बेनिफिट मिलेगा। जीवन साथी के प्रति पूरा समर्पण का भाव इस दिन आपके अंदर आ सकता है और अगर आता है तो उसे शो आउट करिए, छिपाइए नहीं, दिखाइए। अगर जैसे कभी कभी होता है ना कि हम प्यार नहीं दिखाते, लेकिन इस दिन बड़ा प्यार आ रहा है तो दिखाइए, शो आउट करिए, थोड़ा रोमांटिक हो जाइए। परिवार के सदस्यों के प्रति आपका काफ़ी ज़्यादा रुझान रहेगा, आप उनकी लाइफ को बेटर करना चाहेंगे। परिवार के सदस्यों का सम्मान भी आपको मिलेगा। हेल्थ में इम्प्रूवमेंट होने के योग इस दिन बने हुए हैं और लोग आपको अप्रिशिएट करें इस चीज़ के भी संयोग बन रखे हैं। <clears throat> इसके बिल्कुल विपरीत तीन जून आपको फिर से समस्याओं में घेर सकता है और ये समस्याएं आपके शत्रुओं की ओर से आ सकती हैं। जो लोग आपको नापसंद करते हैं, अपोज करते हैं, वे आपकी लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि अब आप ज़्यादा ही खुश दिख रहे थे एक दिन पहले। तो उस मामले में आपको सिर्फ सरेंडर करना नहीं है, इसको ध्यान रखें। ना तो नॉर्मली सरेंडर करना है, ना मेंटल सरेंडर करना है। अगर आप सरेंडर नहीं करते तो आपको कोई हरा नहीं सकता। उन लोगों की सारी strategies end of the day fail हो जाएगी। फेल होती हुई आपको दोपहर के बाद दिखनी शुरू हो जाएगी, फिर आप इनकरेज हो जाएंगे। लेकिन आपको ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना कि अब मैं इनको सबक सिखाऊं, वो नहीं करना, ठीक है, इस चीज़ से हटें। अच्छा, दूसरा, किसी नए काम को तीन तारीख को ना शुरू करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जो चीज़ें जैसी चल रही हैं उनको वैसे चलने दें। रिलेशन के मामले में तीन जून बहुत बढ़िया नहीं है, थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है। चार जून आपको थोड़ा इंट्रोवर्ट कर देगा। जब आप अपनी कैपेबिलिटीज़ या अपनी क्वालिटीज़ के बारे में थोड़ा डाइसी या डाउटफुल हो जाएंगे, आप क्या करना चाहते हैं क्या नहीं करना चाहते, इसी उधेड़बुन में आ जाएंगे, डिसीज़न नहीं ले पाएंगे। आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको अपनी कुछ पुरानी उपलब्धियों को, अपने पुराने अचीवमेंट्स को याद करना है, खुद को याद दिलाना है कि मैं कितना कैपेबल हूँ, मैंने क्या क्या किया है, मैंने पहाड़ उठाया था, याद कर लीजिए। और एक बार याद करेंगे तो दोबारा पहाड़ उठा सकते हैं, ठीक है। हनुमान जी थे ना, भूल जाते थे अपनी ताकत को, तो जामवंत उनको कभी कभी याद कराते थे कि हे कपिराज तुम कितने पावरफुल हो, याद करो। तो फिर वो बहुत कुछ कर लेते थे। तो ऐसे आपको खुद को रियलाइज़ कराना है। रियलाइजेशन की वजह से आपका मोटिवेशन जो गया वो वापस आ जाएगा, <clears throat> कॉन्फिडेंस फिर से बन जाएगा और आप वो काम कर पाएंगे जो करना चाहते हैं, सक्सीड हो पाएंगे। लेकिन रिलेशनशिप के मामले में आप एक तरह की सिंपैथी चाह रहे होंगे जो आपको इस दिन मिल जाएगी। पाँच जून का दिन आपके बिहेवियर में एक रफनेस ला सकता है, लेकिन इस रफनेस के बावजूद आपके द्वारा सोची गई बातें बड़ी यूनिक होंगी, आपके डिसीजंस बड़े बेटर होंगे। आप गंभीर मामलों पर प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन पर भी बढ़िया तरीके से डिसीजन लेने में सक्षम हो पाएंगे। ये दिन आपको एक बेहतर और बेहतर इंसान बनाने के लिए प्रेरित करेगा, लेकिन आपका गुस्सा आपको कंट्रोल करना होगा। अगर कंट्रोल भी क्या करना है, सिर्फ दो दूसरों को दिखाना नहीं है, अंदर से गुस्सा है रखे लीजिए, ठीक है। गुस्सा एक एनर्जी होता है, उसे कभी-कभी दूसरी ओर डाइवर्ट कर दीजिए। सोच के रखें मैं गुस्सा होऊंगा तो फला काम करूंगा, फला काम करूंगी, और जब गुस्सा आए तो उस काम को करिए। शुरू शुरू में थोड़ी प्रॉब्लम होगी, बट धीरे धीरे आप सध जाएंगे और ये हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और, अगर कोई आपको इग्नोर करता है, जो कि 5 तारीख को कर सकते हैं, आपके अपने, आपका जीवन साथी, आपकी लवर, कोई भी, या आपके दोस्त यार, तो उनके इग्नोरेंस को इशू नहीं बनाना और प्रेस्टीज पर नहीं लेना है, अपना ईगो नहीं बनाना उसको। ठीक है यार, इग्नोर कर रहे हैं, चलो एक दिन इग्नोर कर लेने दो, मेरे को भी थोड़ा सुकून है, ऐसा फील करिए। बहुत ज़्यादा की चाह, बहुत बेहतर करना और हर चीज़ में परफेक्शन खोजना मुसीबत का बायस बनेगा। इस चीज़ से आपको बचने की ज़रूरत है। रिलेशनशिप के मामले में आप कंट्रोल चाहेंगे, इसलिए ही प्रॉब्लम होगी, अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मीन राशि, ये था आपका राशिफल 1 से 5 जून का। और चूंकि आप राशि चक्र की अंतिम राशि हैं तो इसी के साथ ये राशिफल यहीं पर कंप्लीट होता है। आज का वीडियो आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलूंगा। Bye bye.